इस वीडियो में हम पढ़ेंगे chapter one the earth in the solar system के बारे में। यानी क्या है कि हमारी जो चैप्टर है ये हमें क्या बताएगा कि हमारे अर्थ के अंदर क्या क्या है और solar system. अब solar system का मीनिंग हमें पहले पता होना चाहिए। solar system क्या होता है, जिसके अंदर क्या है ग्रेविटेशनली सब कुछ बाउंड है। ग्रेविटेशनली मतलब जो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, ग्रेविटेशन जिसे हम कहते हैं। और ये एक सिस्टम है जहाँ पे क्या है कि सन इसका क्या होता है, हेड होता है, और वो सारे ऑब्जेक्ट्स को या फिर Planets को क्या करता है, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली अपने कंट्रोल में रखता है। तो आपसे ये पूछा जाए कि अगर आपके कितने प्लैनेट हैं तो आप क्या कहेंगे, हमारे एट Planets हैं। और एट Planets के बारे में हम देखेंगे इस चैप्टर में, आगे पढ़ेंगे सारा कुछ। अब हमारा जो ये फर्स्ट पैराग्राफ है इसमें हमने क्या बता रखा है कि आप क्या स्काई देखते हैं जब सनसेट होने के बाद। सनसेट मतलब क्या, जब हमारा सूर्य क्या हो जाता है, अस्त हो जाता है, तो वो बहुत हमें क्या दिखता है, वंडरफुल दिखता है। और हम क्या देखते हैं कि सनसेट होने के बाद हमने एक या दो ब्राइट डॉट्स दिखती हैं जो क्या करती हैं, स्काई में शाइन करती हैं। और धीरे धीरे ये नंबर क्या होता जाता है, इंक्रीज़ होता रहता है। यानी क्या, पहले हमने एक या दो डॉट्स दिखेंगी स्टार की जो क्या हो रही होंगी, शाइन हो रही होंगी, और जैसे जैसे आपका अंधेरा और होता जाएगा वैसे वैसे आपके नंबर ऑफ स्टार्स भी क्या होते जाते हैं, इंक्रीज़ होते जाते हैं। बट हम उन्हें क्या नहीं कर सकते, काउंट नहीं कर सकते, क्योंकि वो क्या है, बहुत ज़्यादा है, तो इस वजह से हम उसे काउंट नहीं कर सकते। पूरा जो स्काई है हमारा वो किससे फिल हो जाता है, टाइनी शाइनिंग ऑब्जेक्ट से। टाइनी मतलब छोटे शाइनी ऑब्जेक्ट से, जो क्या है, कुछ क्या है वो ब्राइट करते हैं और कुछ क्या करते हैं, डिम करते हैं। मतलब कुछ बहुत ज़्यादा ब्राइट होते हैं और कुछ जो होते हैं वो थोड़े कम ब्राइट होते हैं। और इससे क्या हो जाता है, स्काई को क्या करते हैं, ये ऐसे लगता है जैसे कि यहाँ पर क्या है, एक डायमंड्स का गुच्छा है। और ये सारे जितने भी हमारे स्टार्स हैं ये हमें कैसे दिखते हैं कि ये क्या कर रहे हैं, ट्विंकलिंग कर रहे हैं। और हमें इन सारी चीज़ों को, कुछ चीज़ें हमें ऐसी होती हैं जो हमें ट्विंकल करते हुए नहीं नज़र आती हैं। दे सिंपली ग्लो, यानी क्या वो सिंपली क्या करते हैं, सिर्फ ग्लो करते हैं। और जैसे कि हमारा मून शाइन करता है वैसे ही वो शाइन करते हैं। हम सोचते हैं कि ऐसे तारे क्या करते हैं, टिमटिमाते नहीं हैं, तारे टिमटिमाते नहीं हैं, वो सिर्फ मून की तरह शाइन करते हैं। नेक्स्ट पैराग्राफ में हमें क्या दिया हुआ है कि ये सारे ब्राइट ऑब्जेक्ट्स क्या हैं, ये हमें दिखते हैं, कहाँ पर दिखते हैं, स्काई में। और हम इसे कैसे देख सकते हैं, जैसे हम मून को देखते हैं वैसे ही हमें ये मोस्ट ऑफ द डेज दिखते रहते हैं। ये हमें डिफरेंट टाइम में दिखते हैं, डिफरेंट शेप में दिखते हैं और डिफरेंट पोजीशन में दिखते हैं। क्या, मून। अब ये मून की बात कर रहे हैं। अभी तक हमने फर्स्ट पैराग्राफ में किसके बारे में पढ़ा था, स्टार्स के बारे में। अब जो सेकंड पैराग्राफ है वो हमें किसके बारे में बताया हुआ है, मून के बारे में बताया हुआ है। आपने देखा होगा कि आपका जो मून है वो कभी भी एग्जैक्ट टाइम पे नहीं निकलता, कि डेली आपका कभी सात बजे निकल रहा है तो डेली सात बजे नहीं होता वो।
उसकी शेप क्या होती है? डिफरेंट होती है। कभी आपको मून की फुल मून दिखेगा, कभी बिल्कुल नहीं दिखेगा, कभी न्यू मून दिखेगा, तो इसकी शेप क्या होगी? डिफरेंट होगी और पोजीशन भी क्या होगी? अलग अलग होगी। अब ऐसे क्या कह रहा है कि आपने क्या देखा होगा, आपने एक मंथ में फुल मून देखने को हमें मिलता है, जिसे हम क्या कहते हैं Hindi में? पूर्णिमा कहते हैं। और कुछ फोर्टनाइट लेटर, अब ये जो फोर्टनाइट है इसका मतलब क्या है? फोर्टनाइट का मतलब होता है दो सप्ताह के बाद हम इसे नहीं देख पाते हैं। और फिर जब कुछ दिनों के पहले क्या होगा, फुल मून होगा, फिर कुछ दिनों के लिए दो सप्ताह के लिए क्या हो जाएगा, हम मून को नहीं देख पाते स्काई के अंदर। उसके बाद जो मून आता है वो हमारा कौन सा मून हो जाता है? न्यू मून, जिसे हम क्या कहते हैं? अमावस्या। और इस दिन कैसे क्या देखते हैं हम कि जो स्काई में हमारा मून है वो सबसे ज़्यादा अच्छा दिखता है और हमारी जो नाइट होती है, जो रात को नाइट होती है वो हमारी बिल्कुल क्लियर होती है। तो हमारा ये सेकंड पैराग्राफ कंप्लीट हो चुका है। अब थर्ड पैराग्राफ में ये हमें क्या कह रहा है कि जैसे कि हम हम जो मून है वो क्या देखते हैं कि टाइनी ऑब्जेक्ट है, ड्यूरिंग डे टाइम वो हमें नहीं दिखता। मतलब क्या कि अगर हम रात को देख रहे हैं तो मून हमें दिख रहा है, बट वो हमें दिन में नहीं दिखता। ऐसा क्यों? क्योंकि जो हमारा सन है वो इतना ज़्यादा ब्राइट है कि जो रात के हमारे स्टार्स या मून है उसकी रोशनी की वजह से वो हमें नहीं दिख पाते हैं। ठीक है, तो ये आगे क्या कह रहा है, आगे हमें बता रहा है celestial body के बारे में। आपसे ये डेफिनेशन पूछी जा सकती है celestial body क्या होती है। तो वो celestial bodies जैसे कि सन, मून और जितनी भी हमारी स्काई के अंदर रात को जो चीज़ें होती हैं वो हमारी क्या करती हैं, शाइन करती हैं, वो सारी क्या है हमारी celestial bodies हैं। तो अब ये celestial body के बारे में क्या बता रहा है कि कुछ जो celestial body है वो बहुत ज़्यादा बड़ी है और बहुत ज़्यादा गर्म है, और ये सारी celestial body किससे बनी होती है, गैसेस से बनी होती है। आपसे पूछा जाए वन मार्क के क्वेश्चन के अंदर कि celestial body किससे बनती है, तो हम क्या कहेंगे, ये सारी हमारी गैसेस से बनती है। इनकी खुद की हीट होती है और खुद की क्या होती है, लाइट होती है, और ये हमारे काफ़ी लार्ज अमाउंट में क्या करती हैं, एमिट करती हैं। और इन्हीं celestial bodies को हम कई बार क्या कह देते हैं, स्टार्स कह देते हैं। जैसे क्या है, सन क्या है हमारा, स्टार है। ठीक है, अभी हमने क्या देखा कि सन, मून और जितने ऑब्जेक्ट्स रात को शाइन करते हैं वो सारे क्या हैं, celestial body. और इन celestial body को भी स्टार कहा जाता है। और उसका एग्जाम्पल पूछा जाए कि ऐसी celestial body बताइए जो हमारे को क्या कहती है, स्टार है जो हमारी, वो कौन सी है, सन है। अब आगे क्या बता रहा है कि हम जो ये जो स्टार्स रात को हमारे चमकते हैं और ये इनको हम क्या नहीं कर सकते, काउंट नहीं कर सकते।
But we do not feel their heat और लाइट। हम इन्हें क्या, हम इनकी हीट जो है या लाइट है उनको भी हम फील नहीं कर पाते। और ये बहुत ज़्यादा क्या होते हैं, छोटे होते हैं। क्यों? क्योंकि हम इन्हें बहुत दूर से देख रहे हैं। आपको पता है कि जैसे अगर आप बहुत दूर से किसी चीज़ को देखते हैं तो वो क्या दिखती है, हमें छोटी दिखती है। तो ऐसे ही अगर हम हमारे प्लानट पे हैं, अर्थ पे, तो हमें स्टार्स क्या दिखेंगे, बहुत ज़्यादा छोटे दिखेंगे। क्यों? क्योंकि वो हमसे क्या है, काफ़ी दूर हैं। अब यहाँ पे हमारे नेक्स्ट पेज पे हमारा पैराग्राफ दिया है, इसमें क्या बता रखा है कि कुछ जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा छोटे दिखते हैं, काफ़ी अगर हमारा उसमें डिस्टेंस है। जैसे कि एग्जांपल दिया हुआ है इसने एरोप्लेन का, अगर एरोप्लेन बहुत ज़्यादा हाइट पे उड़ रहा है तो वो हमें क्या दिखेगा, बिल्कुल छोटा दिखेगा। नेक्स्ट पैराग्राफ में क्या बता रहा है, कॉन्स्टिलेशन के बारे में। क्या है कॉन्स्टिलेशन? जब डिफरेंट ग्रुप ऑफ स्टार्स जब एक पैटर्न बनाते हैं रात को स्काई के अंदर, वो हमारा क्या कहलाएगा, कॉन्स्टिलेशन कहलाएगा। तो यहाँ से आपको कॉन्स्टिलेशन की डेफिनेशन मिल गई है। अब आगे क्या कह रहा है कि उर्सा मेजर और Big Bear is one such constellation. अगर आपसे कॉन्स्टिलेशन का एग्जाम्पल मांगा जाए तो आप क्या बोल सकते हैं वन मार्क के क्वेश्चन में, उर्सा मेजर या फिर जिसे हम क्या कहते हैं, बिग बियर भी कहते हैं। ये हमें कॉन्स्टिलेशन, हम इनको अच्छे से रिकॉग्नाइज़ कर सकते हैं। रिकॉग्नाइज़ का मतलब क्या होता है, जिन्हें हम अच्छे से देख सकते हैं, इजीली देख पाते हैं कि ये कैसा इसका पैटर्न बन रहा है। तो एक एग्जाम्पल इसने क्या दिया हुआ है, सप्तऋषि। सप्तऋषि का मतलब क्या होता है, सेवन स्टार्स। जो सेवन स्टार्स होते हैं वो, जैसे कि ये देखिए आपको फिगर में दिखाया हुआ है, ये सेवन स्टार्स हैं हमारे, तो इसे हम क्या कहेंगे, सप्तऋषि। तो ये हमारे क्या बनाते हैं, उर्सा मेजर कॉन्स्टिलेशन बनाते हैं। ठीक है, पहले के टाइम में भी इसने क्या बताया हुआ है कि पीपल जो हैं वो हमारी जो डायरेक्शन है वो कैसे डिटरमाइन करते थे, with the help of the stars. मतलब इन स्टार्स को देखते हुए वो अपनी जो लोकेशन है वो डिटरमाइन करते थे। जैसा कि एग्जांपल किस क्या दिया हुआ है इसने, नॉर्थ स्टार का। नॉर्थ स्टार क्या है, हमेशा नॉर्थ ही डायरेक्शन में रहता है और उसे हम क्या कहते हैं, पोल स्टार। तो पोल स्टार की ये डेफिनेशन आपको मिल गई है यहाँ से। मतलब क्या, ये देखिए ये सेवन स्टार्स हैं, इसने इसकी जो लास्ट के टू स्टार्स हैं इसने इसको डिटरमाइन किया और यहाँ से क्या देखा कि ये क्या है, हमारा पोल स्टार है। और पोल स्टार हमारे को क्या बताता है, नॉर्थ की डायरेक्शन बताता है कि इस तरफ क्या है, हमारा नॉर्थ है। और ये हमेशा क्या है, हमेशा सेम पोजीशन में ही रहता है स्काई के अंदर, with the help of the Saptarishi. ये मैंने अभी आपको बता दिया कि जो सेवन स्टार्स हैं उसकी हेल्प पे लास्ट जो हमारे टू स्टार्स होंगे अगर हम उसको देखेंगे, ऑब्जर्व करेंगे और उसकी सिधाई में जो हमें स्टार मिलेगा वो होगा हमारा पोल स्टार।
अब जो हमारा नेक्स्ट पैराग्राफ है उसमें ये क्या बता रखा है कि कुछ जो celestial bodies हैं उनके अंदर क्या है, खुद की हीट या लाइट नहीं होती। अभी तक हमने फर्स्ट पेज पे ये पढ़ा था कि celestial bodies के पास क्या होती है, खुद की हीट होती है और खुद की लाइट होती है। बट कुछ ऐसी भी celestial bodies हैं जिनके पास खुद की हीट या लाइट नहीं होती। ये क्या होते हैं, दूसरे स्टार्स की हेल्प से क्या करते हैं, लाइट लेते हैं और उन बॉडीज़ को हम क्या कहते हैं, प्लैनेट्स कहते हैं। अब ये देखिए, the word planet comes from the Greek word planetai which means wanderers. अगर आपसे पूछा जाए कि जो हमारा वर्ड जो है प्लैनेट है वो कहाँ से आया है, तो हम क्या कहेंगे, ग्रीक वर्ड से आया है और जिसका मतलब क्या है, प्लेनेटाई। उसका प्लेनेटाई का मतलब क्या है, वॉन्डरर्स। अब जो अर्थ जिस पे हम रह रहे हैं, ये हमारा एक प्लैनेट है, ये क्या है, हीट एंड लाइट किससे लेता है, सन से। अब ये हमने पढ़ा था कि कुछ celestial bodies की क्या होती है, खुद की हीट या खुद की लाइट नहीं होती है। अगर आपसे पूछा जाए कि आप उसका एग्जाम्पल दें तो हम क्या देंगे, अर्थ, जिस जो क्या है खुद की नहीं है, जिसकी हीट और लाइट वो किससे लेता है, सन से लेता है। और सन क्या है, हमारा सबसे ज़्यादा नियरेस्ट स्टार है। अब अगर हम अर्थ से काफ़ी डिस्टेंस में ये जो ऑब्जेक्ट्स देखते हैं ये क्या करते हैं, शाइन करते हैं, जैसे कि मून है। क्या है, अर्थ के पास जो सबसे ज़्यादा कम डिस्टेंस पे जो हमारे पास खुद की जो शाइन है वो कौन सी है, मून। ठीक है, ये आपको बताया the moon that we see in the sky is a satellite. और ये क्या है, अर्थ के राउंड राउंड घूमता है। अगर पूछा जाए कि अर्थ की खुद की कोई सैटेलाइट है तो हाँ, कौन सी है वो, मून। ये भी आपका वन मार्क के क्वेश्चन में आ सकता है। ऐसे हमारे सेवन और प्लैनेट्स हैं जिनके पास क्या है, जिनकी खुद की लाइट नहीं है, वो क्या करते हैं, सन की हेल्प से क्या करते हैं, हीट एंड लाइट लेते हैं। ठीक है, अब हमारा क्या है, the solar system. उससे पहले आप ये देखिए, यहाँ पे आपको इंटरेस्टिंग फैक्ट दिया हुआ है, जिसमें ये दिया हुआ है कि जुपिटर, सैटर्न एंड यूरेनस क्या है, इसके खुद की रिंग्स हैं और इसकी आसपास घूमती जाती हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि किन्हीं भी तीन जो हमारे प्लैनेट है वो बताइए जिनकी खुद की रिंग है, तो आप क्या कहेंगे, जुपिटर, सैटर्न एंड यूरेनस। या फिर तीनों में से ये भी पूछा जा सकता है कोई भी ऐसे एक प्लैनेट का नाम बताइए जिसकी खुद की क्या है, रिंग्स है, तो आप क्या बता सकते हैं, कोई भी जुपिटर, सैटर्न या यूरेनस। और ये क्या कह रहे हैं, ये जो बेल्ट है ये क्या है, स्मॉल डेब्रिस। डेब्रिस मतलब क्या होता है, मलबा या फिर जिसे आप कह सकते हैं कचरा, छोटे-छोटे जो पार्टिकल्स है वो इसके आसपास घूमते रहते हैं और वही जो पार्टिकल्स है वो क्या बनाते हैं, एक रिंग बनाते हैं। ये क्या कह रहा है कि ये जो हमारी पावरफुल टेलीस्कोप होते हैं उनकी वजह से क्या कर सकते हैं, हम अर्थ से इन रिंग्स को देख सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही है। आगे का जो हमारा टॉपिक है दो solar system, ये हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Please like, share and subscribe this channel. Thank you.